Hello class fourth, welcome to the class. Myself S D Mohit और मैं आपको पढ़ा रहा हूँ सोशल साइंस, जैसा कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। आ, क्लास आज हम लोग करेंगे chapter seven, life in the western deserts. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इन द प्रीवियस चैप्टर, पिछले चैप्टर में you have already read that the western part of Rajasthan is a desert. पिछले चैप्टर में आपने पहले ही पढ़ चुके हैं कि जो राजस्थान का वेस्टर्न पार्ट है वो है desert. Life in a desert is very hard. Desert में जो लाइफ होती है वो बहुत ही मुश्किल है, बहुत ही कठिन है। People have to go from one place to another in search of food for themselves and for their animals. जो वहाँ के पीपल्स हैं, जो वहाँ के लोग हैं, वो एक प्लेस से दूसरी प्लेस जाते हैं फूड को सर्च करने, फूड को ढूँढने, खुद के लिए और अपने जानवरों के लिए। These people are known as the nomads और बंजारास। ये पीपल कहलाते हैं नोमैड्स और बंजारास, ठीक है, दोनों ही एक चीज़ है, इन लोगों को हम बंजारास कहते हैं, ठीक है, बंजारे जो हमने सुने हैं। Occupation, the main occupation of the people living in the deserts are agriculture and rearing animals such as sheep, goat and camels. जो मेन ऑक्यूपेशन होता है, जो यहाँ पर डेजर्ट में लोग रहते हैं उनका, वो ये होता है एग्रीकल्चर और शिप रियरिंग, यानी कि जो आ, भेड़ बकरे होते हैं, यानी कि जो एनिमल्स होते हैं उनको चराने का। अब वो एनिमल्स कौन कौन से होते हैं, शिप, गॉट एंड कैमल्स। क्या होता है, इनको आ, पाला, चराया और फिर जब ये बड़े हो जाते हैं तो फिर इनको बेच दिया जाता है, और कैमल से तो जैसे काम भी लिया जा सकता है। तो ये डेजर्ट के लोगों का मेन ऑक्यूपेशन होता है class. Bajra, pulses, jowar, maize, sesame and groundnuts are the main crops grown here. ठीक है, बाजरा, पल्सेस यानी कि दाल है, ज्वार, मेज यानी कि मक्का, सीसम और ग्राउंडनट, ये मेन क्रॉप्स होती हैं जो यहाँ पर उगती हैं। Rajasthan is famous for the handicraft work. Rajasthan famous है हैंडीक्राफ्ट वर्क के लिए। Bangles and mirrors made of lacquer and jewellery made of bones. ठीक है, बैंगल्स जो कि चूड़ियाँ और कंगन होते हैं और मिरर जो कि लेक्वर से बनते हैं, ठीक है, लाह से बनते हैं, और ज्वेलरी जो कि बोन से बनती है। Horn and silver are also popular, और हॉर्न यानी कि सिंग और सिल्वर भी बहुत पॉपुलर हैं। Wooden craft like jharokhas, furniture, jewellery boxes and other decorative items are very popular. Wooden craft जैसे कि झरोखा, फर्नीचर, ज्वेलरी बॉक्सेस और कुछ डेकोरेटिव आइटम्स वो भी बहुत पॉपुलर हैं, ठीक है। द बंधानी और tie and dye textile of Rajasthan is famous all over the country. Bandhani और डाई टेक्सटाइल जो होती है राजस्थान की वो बहुत ज़्यादा फेमस है पूरी कंट्रीज में, ठीक है ना। आपको समझ में आया यहाँ के लोगों का मेन ऑक्यूपेशन क्या है? यहाँ के लोगों का मेन पेशा तो ये है एग्रीकल्चर और एनिमल। इंडिया में लगभग हर एक स्टेट में एग्रीकल्चर ही आ, मेन ऑक्यूपेशन है। और फिर यहाँ के हैंडीक्राफ्ट्स वगैरह बहुत ज़्यादा फेमस हैं। अब हम कल्चर के बारे में पढ़ लेते हैं। Culture, since very few vegetables grow in the desert, the people of Rajasthan use dried lentils, beans etcetera. ठीक है, देखिए जो वेजिटेबल्स हैं वो बहुत ही कम उगते हैं डेजर्ट में। ठीक है, जो राजस्थान के लोग होते हैं वो यूज करते हैं ड्राइड लेंटिल्स और beans in their daily food, अपने डेली के खाने में। Gram flour is a major ingredient here. Gram flour जो होता है वो एक मेजर इंग्रेडिएंट होता है। It is used to prepare some of delicacies, delicacies of Rajasthan. कुछ जो uh, बहुत अच्छी रेसिपीज होती हैं उनको बनाने में ये काम आता है, जैसे कि गट्टे की सब्जी, पकौड़ी, मंगौड़ी, papad, dal baati churma is famous dish of the state. ठीक है, दाल बाटी चूरमा इस स्टेट का फेमस डिश है। The people of Rajasthan are fond of colourful dresses. Rajasthan के लोगों को शौक होता है कलरफुल ड्रेसेस का पहनने का, और बेची भी जाती है वहाँ पर बहुत ज़्यादा। The common dress worn by the women are sari choli and ghagra choli with odhni. जो कॉमन ड्रेस होती है जो औरतें यहाँ की पहनती है वो होती है साड़ी चोली, घाघरा चोली, ओढ़नी के साथ। ठीक है, इस तरीके से कुछ समझ में आया। The traditional dresses of man include dhoti. Traditional dresses क्या होती है मैंस की, वो होती है धोती, अंगरखा एंड पगड़ी। ठीक है, many people live in traditional huts called jhumpa. बहुत से लोग ट्रेडिशनल हट में रहते हैं जिसको बोलते हैं हम झुम्पा। क्या बोलते हैं? Jhumpa. Dance and music. Ghoomar and Kalbelia are the folk dance of Rajasthan. Ghoomar और कलबेलिया ये फोक डांस है राजस्थान का। The Jaipur gharana is known for the classical dance form Kathak. Jaipur gharana जाना जाता है क्लासिकल डांस फॉर्म के लिए जिसको कहते हैं Kathak. Bhopa and Chang are the some musical form of the state. Bhopa और चेंग जो होती है वो एक, अ, म्यूजिकल, अ, फॉर्म्स हैं इस स्टेट की। अब इंपॉर्टेंट प्लेसेस क्या क्या हैं? Some of the important places of the tourist interest in Rajasthan are, कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट प्लेसेस जिसमें टूरिस्ट को बहुत मजा आता है, जो टूरिस्ट बहुत देखने आते हैं राजस्थान में, वो है एक तो जयपुर शहर, दूसरा जैसलमेर, बीकानेर एंड जोधपुर। अगर आपको लाइफ में कभी मौका मिले तो जयपुर जरूर जाइएगा, वहाँ पे आपको बहुत कुछ देखने को मिलेगा। Jaipur is known as the pink city. Jaipur जाना जाता है पिंक सिटी के नाम से। The palace on wheels, palace एक व्हील्स पे या luxury trains is major attraction for the tourist. ये मेजर अट्रैक्शन हुए हैं टूरिस्ट का, ठीक है। और जयपुर में पता है एक चीज और है, जयपुर में एक एशिया का सेकंड लार्जेस्ट मॉल है, आ, जिसका नाम है वर्ल्ड ट्रेड पार्क। बहुत बड़ा मॉल है और बहुत शानदार मॉल है। अगर आपको कभी जयपुर जाने का मौका मिले तो वहाँ पर जरूर जाइएगा। Camel the ship of the desert.
People mostly use camels as an important means of transport. People ज़्यादातर कैमल्स को यूज करते हैं important means of transport. Desert में क्या होता है, गाड़ी चलती नहीं है आपकी, तो वहाँ पर कैमल का यूज किया जाता है। It can move easily on the sand, ये ईजिली सैंड पर मूव कर सकता है because of its padded feet, उसके पैडेड फीट की वजह से। It stores food in the its in its hump, वो अपने हम्प में फूड को स्टोर कर लेता है और ट्रेवल कर सकता है लॉन्ग डिस्टेंस तक बिना पानी के, कई दिनों तक बिना पानी के ऊँट ट्रेवल कर सकता है। These are, these are the reasons that camel is called the ship of the desert. ये वो कारण है, यही वो कारण है जिसकी वजह से कैमल को शिप ऑफ the desert कहा जाता है। तो क्लास आपका चैप्टर होता है यहीं पर फिनिश। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। आपने अपना टाइम दिया उसके लिए thank you so much.